आज हम बनाएंगे बिना तेल की एक बूंद भी यूज किए बहुत ही मज़ेदार, लाजवाब, टेस्टी और हैल्दी वेज थाली, यानी कि Zero Oil Veg Thali. और हर रेसिपी के बीच-बीच में मैं देती जाऊंगी आपको ऐसे टिप्स जो कि इस खाने को बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार और लाजवाब। हालांकि ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा है लेकिन भाई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि यह है इतना ज़्यादा मज़ेदार, टेस्टी और हेल्दी, तो पंद्रह सत्रह मिनट तो हर कोई दे ही सकता है ना इसे देखने के लिए। तो चलिए फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं।
नमस्कार, आप सभी का कान्ता के चैनल Taste of Indians में बहुत बहुत स्वागत है।
तो भाई आज हम बनाने वाले हैं तेल की एक बूंद भी बिना ऐड किए ऐसी मज़ेदार वेज थाली, जो कि ना खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब है बल्कि हेल्दी भी है। तो भाई सबसे पहले हम कर रहे हैं यहाँ पर दाल से शुरुआत। तो मैं बनाने वाली हूँ मिक्स दाल। तो मैंने यहाँ पर छह तरह की दालें ली हैं। आपके घर में जो जो सी दालें हों आप वही ऐड कर सकते हैं, क्योंकि भाई हर दाल में होती है अपनी अपनी क्वालिटी। जब हम एक साथ मिला करके इन्हें बनाते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नहीं बल्कि हेल्दी भी बनती हैं। तो मैंने लिए यहाँ पर काली उड़द, साथ में चने की दाल, हरी छिलका वाली मूंग दाल, लाल मसर, काली मसर और साथ में पीली वाली मूंग की दाल, यानी हो गई टोटल छह दालें। तो मैंने टोटल दालें जो चार डाली हैं वो तो डाली हैं बराबर क्वांटिटी में, लेकिन जो काली उड़द और साथ में चना दाल है वो डाली है डबल क्वांटिटी में, क्योंकि भाई इन दोनों ही दालों से आ जाता है बहुत ही मज़ेदार टेस्ट। तो भाई मैंने लिए यहाँ पर एक कटोरी दाल, सारी दालों को मिक्स करके, जो कि ग्राम में है लगभग दो सौ ग्राम। तो इन्हें एक बड़े बर्तन में रख करके हम दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा बार बार मत धोइएगा वरना पानी में सारे पोषक तत्व निकल जाएंगे दालों की। तो ठीक है जी, दाल धोने के बाद हम क्या करेंगे, दो मीडियम साइज के लेंगे टमाटर और साथ में कुछ खड़े मसाले, जिनमें कि मैं ले रही हूँ एक तेजपत्ता, एक मैं ले रही हूँ यहाँ पर हरी इलायची और यह है दालचीनी के दो छोटे से टुकड़े, एक लौंग और आठ से दस है काली मिर्ची। बस जी इन्हें हम कर लेंगे ग्राइंड और बना लेंगे एक फाइन सा पेस्ट। इसके बाद हम आ जाएंगे प्रेशर कुकर की तरफ और इसमें ऐड कर लेंगे धुली हुई दाल और साथ में अब ऐड करेंगे यहाँ पर पानी। जैसे कि मैंने लिए यहाँ पर एक कटोरी दाल, तो वो है लगभग एक गिलास के बराबर। तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ पाँच गिलास पानी, यानी जितनी दाल है उसका पाँच गुना ज़्यादा मैं पानी ऐड कर रही हूँ। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और साथ में हम ऐड कर लेंगे यहाँ पर ग्राइंड किया हुआ टमाटर, जिसके के साथ हमने मिलाए थे खड़े मसाले। और अब ऐड कर लेंगे हम यहाँ पर आधा चम्मच नमक, आधे चम्मच से थोड़ा कम है लाल मिर्च पाउडर, आधे चम्मच से कम हल्दी पाउडर, आधे चम्मच से ज़्यादा धनिया पाउडर और आधे चम्मच से ज़्यादा मैं ले रही हूँ यहाँ पर सब्जी मसाला। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड कीजिएगा और क्वांटिटी भी। तो भाई अब हम क्या करेंगे, इसे कर लेंगे बंद और मीडियम फ्लेम में आने देंगे पाँच सीटियाँ।
लेकिन मैं कर लेती हूँ साथ में एक और तैयारी यानी चावल की, और दोनों ही चीज़ों को हम एक साथ पकाएंगे फिर। तो मैंने ले लिए यहाँ पर एक ग्लास ये है भाई बासमती चावल, जो कि टूटे हुए चावल हैं। तो ये साबुत चावल नहीं और ना ही बहुत महंगे हैं। ये मैं डी मार्ट से लेके आई थी अड़तालीस रुपये किलो, क्योंकि भाई मैं हूँ पहाड़ की, यानी बिलोंग करती हूँ पहाड़ से, तो डेली रूटीन में चावल हमारे घर में अक्सर दिन में एक बार बनते ही हैं। तो बहुत ज़्यादा महंगे चावल मुझे खाना पसंद नहीं है, क्योंकि जब ये इतना अच्छा टेस्ट देते हैं तो मैं इतने महंगे चावल का भला क्यों खरीदूँ, ठीक है ना जी। तो हम क्या करेंगे, इन्हीं चावलों को बनाएंगे एकदम मज़ेदार खिले खिले और लाजवाब। और मैं दूंगी आपको साथ साथ में बोनस टिप्स भी कि किस तरीके से हम इन्हें अच्छा बना सकते हैं एकदम खिला खिला। तो देखिए जी, चावलों को मैंने अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे पानी। तो अगर आप मेरी तरह कढ़ाई में बनाना चाहेंगे तो मैं आपको पानी की क्वांटिटी बताती हूँ। अगर आप एक ग्लास लेंगे चावल तो सवा दो ग्लास लेंगे पानी, यानी दो ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा, क्योंकि खुले मुंह का ये बर्तन है तो पानी इसमें लगता है ज़्यादा। इसके अलावा अगर आप प्रेशर कुकर में बनाना चाहते हैं तो एक ग्लास अगर चावल लेंगे तो पौने दो ग्लास लीजिएगा पानी, ठीक है ना जी। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसे और भी मज़ेदार और खुशबूदार बनाने के लिए ऐड कर लेंगे एक हरी इलायची क्रश करके। और अब हम क्या करेंगे, चलेंगे गैस की तरफ और भाई दोनों ही चीज़ों को पकाएंगे एक साथ, यानी झटपट से। और हाँ, जैसे जैसे हर रेसिपी के बीच में मैं आपको टिप्स देती रहूंगी तो आप वो नोट भी करते जाइएगा, क्योंकि भाई हमें बनाने हैं बिना तेल के ये खिले खिले चावल। तो जैसे कि आप सामने देख सकते हैं, दोनों ही चीज़ों को मैंने रख दिया है मीडियम फ्लेम में पकने के लिए। तो भाई अब हम क्या करेंगे, चावलों को मीडियम फ्लेम में पकने देंगे और जैसे ही यहाँ पर उबाला आने वाला होगा ना, तो उससे पहले हम डालेंगे इसमें एक इंग्रेडिएंट। वो क्या जी, हम लेंगे आधा नींबू, क्योंकि यह है एक ग्लास चावल, तो आधा नींबू या आधे से थोड़ा सा कम ले लीजिएगा और उसका रस निचोड़ करके इसमें ऐड कर लीजिएगा। और अच्छे से फिर हम इसे चम्मच की हेल्प से कर लेंगे मिक्स। इससे क्या होगा ना कि तेल तो हम एक भी बूंद नहीं डाल रहे हैं, लेकिन चावल का हमारा यहाँ पर जो दाना दाना है ना एकदम अलग अलग बनेगा, यानी खिला खिला। तो भला हम फिर यहाँ पर तेल क्यों डालें। और अब इसे ढक करके हम तब तक पकने देंगे जब तक कि इसमें उबाला ना आ जाए। और जैसे उबाला आने वाला होगा ना तो भाई हम ढक्कन को थोड़ा सा इस तरीके से पीछे कर देंगे ताकि पानी ना गिरे कढ़ाई से बाहर। तो तब तक हम क्या करते हैं, इसे ढक करके पकने देते हैं और जैसे उबाला आएगा तो हम ढक्कन पीछे हटा देंगे थोड़ा सा, ठीक है जी। और अब जैसे कि चावलों में आने लग गया उबाला और भाई पानी नीचे नहीं गिर जाए इसलिए मैंने ढक्कन को कर दिया थोड़ा सा पीछे और गैस को कर दिया बिल्कुल लो। और अब लो फ्लेम में हम चावलों को तब तक पकने देंगे जब तक कि चावलों का पानी पूरी तरह से सूख ना जाए। उसके बाद जब सूख जाएगा ना पानी तो हम क्या करेंगे, लो फ्लेम में ढक करके दो तीन मिनट और कुक करेंगे। और ये देखिए जी, चावलों का पानी पूरी तरह से सूख गया, यानी ऑलमोस्ट कुक हो चुके हैं। तो फ्लेम को लो रहने देंगे और ढक देंगे पूरी तरीके से और लो फ्लेम में ये पकने देंगे जब तक कि अच्छे से ना पक जाए। और अब यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ कि देखिए यहाँ पर सीटी भी आने वाली है दाल में, यानी पहली सीटी। तो आवाज आ रही है।
और अब टोटल आ चुकी है यहाँ पर पांच सीटियाँ, तो हमने गैस को कर लिया बंद। तो दाल का तो भाई आधा काम हो गया खत्म। और अब जैसे कि यहाँ पर चावल भी हो चुके हैं कुक, तो इन्हें चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, मैं ले रही हूँ एक स्पून और उसकी बैक साइड से मैं कर रही हूँ चेक कि कहीं पानी तो नहीं बचा। लेकिन ये देखिए जी फर्स्ट क्लास ये बन चुके हैं और एक एक दाना दाना बना है अलग अलग खिला खिला। तो अब मैं देने वाली हूँ आपको चावलों के लिए दूसरी टिप, जैसे नींबू का रस ऐड करने की दी थी ना, तो ये है एक उंजल भर के मैंने लिया है पानी और चारों तरफ छिड़क दिया कढ़ाई के और गैस को कर चुकी हूँ बंद और इसे ढक करके छोड़ देंगे नेक्स्ट चार पाँच मिनट के लिए। उसके बाद हम स्पैचुला से इसे इस तरीके से अलट पलट कर लेंगे। और ये देखिए जी, है ना एक एक दाना खिला खिला, वो भी बिना तेल की एक बूंद भी ऐड किए। तो यहाँ पर बोनस टिप मैंने आपको क्या दी, ये एक तो नींबू का रस ऐड करने की और दूसरा कि जब किनारे किनारे में आप पानी डालेंगे ना और ढक करके रख देंगे पाँच सात मिनट, तो भाप से क्या होगा, वो कॉर्नर से भी अगर कहीं से एक आध दाना चिपका होगा तो वो भी हो जाएगा अलग। तो चलिए जी अब आते हैं दाल की तरफ। तो देखिए दाल मैं आपको दिखाती हूँ कि भाप निकलने के बाद ये कितनी सुंदर लग रही है, फर्स्ट क्लास। तो अब हमने करना है इसमें मेन तैयारी, यानी मारना है छोका। लेकिन भाई हम तो तेल का यूज़ नहीं कर रहे, तो छोका कैसे लगाएंगे भला? भाई छोका जरूर लगाएंगे, क्योंकि बिना छोके के तो दाल का टेस्ट है बिल्कुल अधूरा। तो चलिए जी चलते हैं गैस की तरफ और मैं देती हूँ आपको दाल के लिए भी बोनस टिप्स। तो बोनस टिप्स मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि हम बिना तेल के बना रहे हैं, तो जितनी भी टिप्स हैं ये सारी की सारी बोनस टिप्स हैं आपके लिए। तो देखिए मैंने रख दी है कढ़ाई गैस के ऊपर और कढ़ाई भी हो चुकी है गर्म। तो मैं ले रही हूँ यहाँ पर लहसुन की तीन कटी हुई कलियां और कर रही हूँ बिना तेल के ऐड। और अब हम क्या करेंगे, मीडियम फ्लेम में इन्हें बिना तेल के इसी तरीके से करेंगे रोस्ट। तो भाई मैं पूरी तरह से इन्हें ब्राउन नहीं करूंगी, इनकेस आपको ब्राउन पसंद है तो आप तब तक रोस्ट कीजिएगा जब तक कि इनका कलर ब्राउन ना हो जाए। ठीक है जी, मैंने यहाँ पर बस इनका मॉइस्चर सुखा ली, सुखा लिया है, क्योंकि हमें ना जो कच्चे कच्चा जो टेस्ट है ना लहसुन का वो बहुत पसंद है। दूसरी चीज़ आ गई यहाँ पर जीरा, क्योंकि भाई दाल को छोंकने के लिए जीरा तो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है, है ना। तो मैंने लगभग आधे चम्मच से ज़्यादा ले लिए जीरा। अब दोनों ही चीज़ों को मैं मीडियम फ्लेम में फिर से यहाँ पर भून रही हूँ और ये देखिए जी इनका कलर, हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इनमें से खुशबू ना आने लग जाए और इनका कलर जो है वो ब्राउन ना हो जाए। भाई लहसुन का मैंने जानबूझ करके ब्राउन नहीं किया, जैसे कि मैं आपको बता चुकी हूँ। और ये तीसरी चीज़ मैंने ऐड कर लिया कसूरी मेथी। इनकेस आपके पास कसूरी मेथी हो तो ज़रूर ज़रूर ऐड कीजिएगा, लेकिन बाद में जब ये दोनों ही चीज़ें हो जाएं ड्राई रोस्ट, अच्छे से ब्राउन। तो ये देखिए जी यहाँ पर झटपट से बहुत ही मज़ेदार तीनों चीज़ों की खुशबू आ रही है मेरे किचन में। तो बोला तेल की क्या ज़रूरत है, जब बिना तेल के ही हम इतनी अच्छे तरीके से इस दाल को बना सकते हैं तो।
तो जैसे तीनों चीज़ों को हमने यहाँ पर फ्राई कर लिया बिना तेल के, यानी ड्राई रोस्ट कर लिया है, तो ऐड कर लेंगे उबली हुई अपनी दाल। और अब हम क्या करेंगे जी, अच्छे से कर लेंगे इसे मिक्स और मीडियम फ्लेम में आने देंगे यहाँ पर इसमें तीन चार मिनट तक उबाला, मीडियम में या मीडियम टू हाई फ्लेम में। अब हमें ज़्यादा देर कुक नहीं करना, बस तीन से चार मिनट या पाँच मिनट और कुक कर लेना आप। तो बस ये उससे क्या हुआ कि दाल तो हमारी ऑलरेडी कुकड है, लेकिन जो तीन चीज़ें हमने छोका मारी है ना, उनकी खुशबू अच्छे से दाल के अंदर चली जाएगी। और सच मानिए खाने वाले को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आपने बिना तेल के ये दाल तैयार की है। ये मेरी गारंटी है, क्योंकि अक्सर मैं इसी तरीके से बनाती हूँ। जब हमारा लगता है कि हमने ऑयली फूड नहीं खाना, तो हम महीने में कुछ दिनों ना ऑयल को स्किप भी करते हैं, तब उन दिनों मैं ये वाला खाना बनाती हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना आज वेज थाली आप लोगों के लिए भी एक मैं तैयार कर दूँ। तो अब यहाँ पर तकरीबन चार मिनट हो चुके थे मीडियम टू हाई फ्लेम में इस दाल को पकते हुए, तो मैंने गैस को कर दिया है बंद। और ये देखिए जी दाल की लुक लग रही है ना एकदम बिंदास, कितनी मज़ेदार बनी है, वो भी बिना तेल के। तो जो जो टिप्स मैंने आपको दी हैं वो आप नोट करते जाइएगा, चाहे वो दाल की हो चाहे चावल बनाने की। ठीक है जी, लग रही है ना एकदम फर्स्ट क्लास। तो अब आते हैं हम सूखी सब्जी की तरफ। तो भाई मैं यहाँ पर ले रही हूँ कड़ी पत्ता। इन केस आपने यहाँ पर लहसुन डालना हो या जीरा डालना हो तो वो मैंने आपको बता ही दिया कि किस तरीके से फ्राई करना है बिना घी के। तो इसी तरीके से मैंने ले लिया है यहाँ पर कड़ी पत्ता, क्योंकि मैं कड़ी पत्ते से करने वाली हूँ इसको फ्राई, वो भी बिना तेल के। तो हम इसे भी कर लेंगे ड्राई रोस्ट, और जैसे जैसे हम इसे रोस्ट करते जाएंगे ना तो ये कड़क होती जाएंगी। तो जब हम तेल में डालते हैं तो तेल में डालने से भी यही होता है ना कि पत्ते एकदम कड़क हो जाते हैं। तो देखिए अभी और ज़रूरत है, मैं इसे और भी ज़्यादा फ्राई करूँगी ताकि कड़क हो जाए। और यहाँ पर फर्स्ट क्लास हमारे पत्ते हो चुके हैं फ्राई बिना तेल के। तो हम ऐड कर लेंगे कटी हुई बीन्स और आलू। तो मैंने यहाँ पर बीन्स लिया लगभग एक पाव, लेकिन आलू है सिर्फ एक। और अब हम इमीडिएट क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे कुछ पिसे मसाले, जिनमें कि मैं ले रही हूँ आधा चम्मच नमक, आधे चम्मच से कम लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच से ज़्यादा था धनिया पाउडर, और ये है सब्जी मसाला। मसाले अब जैसे कि मैं फिर कह रही हूँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। और अब हम जैसे कि यहाँ पर तेल यूज़ नहीं कर रहे तो हम क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे थोड़ा सा पानी। पानी थोड़ा थोड़ा करके हम ऐड करेंगे ताकि मसाले अच्छे से सब्जी के साथ मिक्स हो जाए और मॉइस्चर भी बने, भाई तभी तो हमारी सब्जी पकेगी ना। तो ये मैं आपको बता दूं कि ये मानना गलत है कि बिना तेल की सब्जी नहीं बनती, भाई बहुत ही मज़ेदार बनती है। तो अच्छे से इन्हें मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को कर देंगे एकदम लो। लो फ्लेम में ढक करके इस सब्जी को कुक होने देंगे नेक्स्ट पाँच छः मिनट तक। ठीक पाँच छः मिनट हो चुके हैं तो अब मैं फिर से दो तीन उंजल पानी डाल चुकी हूँ इस सब्जी के अंदर, ताकि मसाले चिपके ना, क्योंकि भाई हमने तेल नहीं ऐड किया एक बूंद भी। तो हम क्या करेंगे, पानी ऐड करेंगे दो तीन उंजल बस, ताकि सब्जी जो सूखी सूखी भी रहे, लेकिन ऐसा भी ना हो कि भाप ना बने। भाप बनेगा तभी तो वो अच्छे से कुक होएगी ना।
और अब हम इसे फिर से सेम तरीके से चार पाँच मिनट और कुक होने देंगे। और तकरीबन पाँच मिनट बाद यहाँ पर फर्स्ट क्लास हमारी सब्जी लो फ्लेम में कुक होते हुए हो गई है तैयार। और इस सब्जी को चेक करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, आलू को कर रहे हैं कट, देख रहे हैं कि सब्जी कुक हुई है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं कि फर्स्ट क्लास हमारी सब्जी हो चुकी है तैयार। तो फ्लेम को भी हम बंद नहीं करेंगे, लो रहने देंगे, क्योंकि भाई मैं इसको और भी मज़ेदार बनाने के लिए ऐड कर रही हूँ यहाँ पर लहसुन। इनकेस आपको लहसुन फ्राई करके डालना है तो सेम तरीका मैंने आपको बता दिया, उसी तरीके से आप लहसुन ऐड कीजिएगा फ्राई करके, वरना आप मेरे तरीके से भी डाल सकते हैं। तो मैंने लिया यहाँ पर तीन चार लहसुन की कलियां, एक बड़ा साइज का टमाटर, एक बड़े साइज का प्याज, और तीनों को ही कर लिया बारीक बारीक कट। और इन्हें ऐड करने के बाद अच्छे से कर लेंगे भाई मिक्स, और फ्लेम को रहने देंगे एकदम लो। और अब हम क्या करेंगे, ढक करके इसे नेक्स्ट दो मिनट तक कुक होने देंगे, नहीं तो तीन मिनट तक, बस इतना ही काफी है। और भाई इन तीनों चीजों को ऐड करने के बाद हम ढक करके कुक क्यों कर रहे हैं दो तीन मिनट, वो इसलिए ताकि ये तीनों ही चीजें अपना अपना पानी छोड़ेंगी और साथ में टेस्ट भी छोड़ेंगी सब्जियों के साथ। तो यहाँ पर देखिए जी दो से तीन मिनट होने वाले हैं, यानी हमारी फर्स्ट क्लास सब्जी हो चुकी है तैयार। तो मैंने गैस को कर लिया है बंद और बिना तेल के हमारे आलू बीन्स की यह फर्स्ट क्लास मज़ेदार लाजवाब टेस्टी और हेल्दी सब्जी भी हो चुकी है तैयार। और देखिए मैं आपको इसकी लुक दिखाती हूँ नज़दीक से, ये देखिए जी, वाह एकदम मज़ेदार लग रही है। और हमने इसमें छोका किसका मारा है, बिना तेल के कड़ी पत्तों का। तो भाई इस सब्जी को बनाने के लिए जो मैंने आपको टिप दी है यहाँ पर तेल की जगह पानी ऐड करने की, उसे भी जरूर नोट कर लीजिएगा। और अब आगे हम अपनी चौथी रेसिपी की तरफ। तो भाई तवा हो चुका है गरम और मैंने बेल ली एक रोटी और ऐड कर ली है तवे के बीचों बीच। अब मैं यहाँ पर आपको क्या टिप देने वाली हूँ कि जब हम बिना तेल के, यानी कि रोटी बनने के बाद हम तेल नहीं लगाएंगे ना, और ना ही हम पहले लगाएंगे, इसे पराठा बना रहे हैं हम कोई, हम तो कुछ नहीं कर रहे हैं यहाँ पर तेल का यूज। तो हमने क्या करना है, जब हम रोटी को बेलेंगे तो इसमें कम से कम सूखा आटा लगाएंगे, ताकि सूखा आटा अगर कम लगेगा ना तो रोटी बनती है सॉफ्ट, वरना अगर आप सूखा आटा ज़्यादा लगा करके रोटी को बेलेंगे तो जैसे आप रोटी उतारेंगे तो कुछ देर बाद वो हो जाएगी ड्राई और टूटने लगेगी। तो ऐसा मत कीजिएगा। तो रोटी को बनाते समय ध्यान रखिएगा कि कम से कम आप सूखा आटा लगाएं, बेलें, और फिर आप चाहे तो तवे के ऊपर कपड़े की हेल्प से उसे सेक लें, या फिर मेरी तरह जैसे कि मैं आग में डायरेक्ट फुला रही हूँ। लेकिन हाँ, मेरी तरह से डायरेक्ट हाथ से आप यहाँ पर रोटी को मत फुलाइएगा, आप चमटे का यूज कीजिएगा। मुझे तो हैबिट है ना, तो मैं इसी तरीके से आग में डायरेक्ट हाथ से ही रोटी को फुलाती हूँ। तो चलिए जी अब आते हैं थाली को लगाने की तरफ, क्योंकि हमारी चारों चीजें हो गई हैं तैयार। तो भाई मैं दिखा रही हूँ आपको यहाँ पर एक कटोरी, और इसे मैंने पानी से भिगा लिया था, यानी इसके अंदर पानी लगा हुआ है, हल्का सा ऐसा लगा होना चाहिए। वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि हम दे रहे हैं यहाँ पर चावलों को एक मज़ेदार सी शेप। जैसे कि अक्सर रेस्टोरेंट वगैरह में या होटल वगैरह में आप खाना खाते हैं तो वहाँ पर चावलों को सर्व किया जाता है, तो काफ़ी जगह में इस तरीके से भी सर्व करते हैं वो लोग, है ना। तो चावलों को कटोरी में रखने के बाद प्रेस कर लेंगे स्पैचुला की हेल्प से, और फिर इस तरीके से कर देंगे उल्टा।
और ये देखिए जी, एकदम मज़ेदार शेप बन गई यहाँ पर चावलों की, है ना। बस ध्यान रखिएगा कि पानी होना चाहिए कटोरी में, यानी हल्का पानी, ज़्यादा नहीं। और भाई मैं पांचवी चीज़ भी बना रही हूँ, यह है रायता दही का। तो दही मैंने ले ली और उसमें ऐड कर लिए हैं कटे हुए प्याज और ये है भाई मसाला। और इसकी रेसिपी मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर रेशियो बता रही हूँ, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच है काली मिर्च। और इन्हें हम तवे में भून लेंगे जब तक कि ये ब्राउन ना हो जाए। फिर इन्हें कर लेंगे ग्राइंड और जैसे ये पाउडर बन जाएगा तो फिर इसमें ऐड कर लेंगे यहाँ पर एक चम्मच काला नमक और एक चम्मच सफ़ेद नमक। ये मैंने आपको रेशियो बताया, ठीक है जी। तो फर्स्ट क्लास हमारा दही का रायता भी हो गया तैयार। और अब दूसरे नंबर में हम सर्व कर रहे हैं अपनी मजेदार एकदम लाजवाब टेस्टी और हेल्दी दाल को, जिसे कि हमने बनाया है बिना तेल के। सारा ही खाना हमने बिना तेल के बनाया, आपने देखा ही है, है ना। तो भी आजकल जैसे कि लोग अपनी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा केयर करने लग गए हैं और करनी भी चाहिए, क्योंकि ऑयल जो है वो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं होता ना। कम मात्रा में हमें लेना चाहिए, ज़्यादा मात्रा में नहीं। हालांकि जितने भी वेजिटेबल्स होती हैं या जितना भी ग्रेन्स होते हैं इनमें अपना फैट होता ही है। तो कुल मिलाकर के कहने का मतलब ये है कि अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो सेम तरीके से आप भी ये वाली मज़ेदार वेज थाली बना करके कर सकते हैं तैयार। चाहे तो सब्जियों को आप किसी भी वैरायटी में बनाएं, यानी कोई भी सब्जी हो या कोई भी दालें, लेकिन तरीका आपने मेरा देख ही लिया है जो कि बिल्कुल सिंपल है और एकदम लाजवाब है भाई, क्योंकि मैं टेस्ट में बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ नहीं करती। तो फर्स्ट क्लास हमारी थाली हो गई है तैयार। तो चलिए जी, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का ये वीडियो जिसमें कि हमने बिना तेल की एक बूंद भी ऐड किए बनाई है मज़ेदार वेज थाली, आपको ज़रूर पसंद आया होगा। और अगर आया है, आपको लगा है कि मैंने कोई अच्छी कोशिश की है, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए और मोटिवेट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। तो चलिए जी, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.
तो आज का ये मेरा वीडियो आप सभी को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और हाँ, अगर मेरे इस चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो चलिए आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।